प्रिय छात्रों, मैं doctor Suchita Verma, assistant professor political science, SPC government college Bhim. अब हम बीए पार्ट फ़र्स्ट के पेपर फ़र्स्ट के टॉपिक राजनीतिक विकास की विशेषताओं का अध्ययन करेंगे। डॉट के मतानुसार राजनीतिक विकास की चार प्रमुख विशेषताएँ होती हैं। समानता के प्रति ऐसी सामान्य भावना जिससे राजनीति में भाग लेने और सरकारी पदों के लिए प्रतियोगिता करने के समान अवसरों की अनुमति रहे। दूसरा, राजनीतिक व्यवस्था में नीतियों का निर्धारण और उनको क्रियान्वित करने की क्षमता हो। तीसरा, राजनीतिक कार्यों का ऐसे विभिन्नीकरण और विशेषीकरण हो जो उनकी समग्र एकता की कीमत पर न हो। चौथा, राजनीतिक प्रक्रियाओं का इस तरह लौकिकीकरण हो जिससे राजनीति धार्मिक उद्देश्यों और प्रभावों से पृथक रह सके। आमंड और पावेल ने राजनीतिक विकास की तीन विशेषताओं को प्रमुख माना है। पहला है भूमिका विभिन्नीकरण, दूसरा उपव्यवस्था की स्वायत्तता तथा तीसरा लौकिकीकरण। आमंड व पावेल मानते हैं कि संरचनाओं का विभिन्नीकरण इतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना कि भूमिका का विभिन्नीकरण। सोवियत संघ में संरचनाओं का विभिन्नीकरण है, किंतु भूमिका का विभिन्नीकरण नहीं हो पाया है। इस कारण आमंड और पावेल पाई से एक कदम आगे जाकर राजनीतिक विकास के लिए ऐसी संरचनात्मक विभिन्नीकरण आवश्यकता आवश्यक मानते हैं जो यथार्थ में भूमिकाओं का विभिन्नीकरण भी हो। उदाहरण के लिए, किसी राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका कार्यपालिका की ही भूमिका का निष्पादन करे और व्यवस्थापिका या न्यायपालिका की भूमिका का निष्पादन नहीं करे तो इसे भूमिका विभिन्नीकरण माना जाएगा। पाई जिसे राजनीतिक व्यवस्था की क्षमता कहते हैं, आमंड और पावेल उसे उपव्यवस्था की स्वायत्तता कहते हैं। इनका मानना है कि भूमिका विभिन्नीकरण तब तक संभव नहीं हो सकता जब तक राजनीतिक व्यवस्था की उपव्यवस्था को स्वायत्तता प्राप्त नहीं हो। उपव्यवस्था की स्वायत्तता शक्ति के एक स्थान पर केंद्रण के स्थान पर विकेंद्रीकरण का संकेत है। उपव्यवस्था स्वायत्तता वाली राजनीतिक व्यवस्था में सारी मांगें सीधे एक केंद्र पर स्थिर सरकार के पास नहीं आती हैं। अन्य संरचनाओं को तथा उपव्यवस्थाओं को स्वायत्तता प्राप्त होने के कारण उनके निर्णयों में रूपांतरण की व्यवस्था अनेक स्तरों पर हो जाती है। आमंड और पावेल ने राजनीतिक विकास की तीसरी विशेषता लौकिकीकरण की बताई है। लौकिकीकरण का संबंध सही रूप में संस्कृति से ही है। परंपरागत परंपरागतता से दूर हटने और धर्मनिरपेक्षता की तरफ़ समाज तभी बढ़ सकते हैं जबकि व्यक्ति में वह समानता आए जिसकी बात पाई ने राजनीतिक विकास की विशेषता के रूप में की है। किसी राजनीतिक समाज में लौकिकीकरण का संबंध लोगों की अभिवृत्तियों में परिवर्तन आने से है। अभिवृत्तात्मक परिवर्तन समानता के साथ चलता है।
राजनीतिक विकास के चरण। आमंड ने राजनीतिक विकास की चार अवस्थाएँ मानी हैं। पहला है राज्य निर्माण का स्तर अर्थात केंद्रीय सत्ता का निर्माण तथा विभिन्न समूहों का केंद्रीय सत्ता के अधिकार क्षेत्र में एकीकरण होना। दूसरा, राष्ट्र निर्माण का स्तर अर्थात राष्ट्र के प्रति भक्ति व निष्ठा उत्पन्न होना। तीसरा, सहभागिता का स्तर अर्थात व्यक्ति एवं समूहों का राजनीतिक प्रक्रिया में व्यापक रूप से भागीदार होना। चौथा, वितरण का स्तर अर्थात सामाजिक जीवन के लिए लाभों को पुनः निर्धारित करके अनेक विधियों द्वारा सबकी पहुँच में लाना सम्मिलित होता है। आमंड की मान्यता है कि जिन समाजों में राजनीतिक विकास का अंतिम स्तर आ गया है, वे सब इसी अनुक्रम में एक स्तर के बाद दूसरे स्तर में पहुँचते हैं और विकासशील राज्यों में यही अनुक्रम आवश्यक है। हंटिंगटन के अनुसार राजनीतिक विकास के तीन चरण या अवस्थाएँ मानी है उन्होंने। पहली है सत्ता की बुद्धि संगतता का स्तर, दूसरा है नए राजनीतिक कार्यों का विभिन्नीकरण और उसके लिए विशिष्ट संरचनाओं का विकास, तीसरी है अभिवृद्धि सहभागिता, जो परिसरीय सामाजिक समूहों और समाज के भागों को धीरे धीरे केंद्रीय सत्ता में सम्मिलित करने का स्तर है। अब हम देखते हैं राजनीतिक विकास के साधन क्या हैं, एजेंट्स ऑफ पॉलिटिकल डेवलपमेंट। निम्न अभिकरण राजनीतिक विकास की प्रक्रिया में प्रमुख भूमिका निभाते हैं, जैसे क्रांतिकारी राजनीतिक नेता, राजनीतिक दल, सेना, आधुनिक नौकरशाही का विकास, राष्ट्र भावना का विकास और लोकप्रिय राजनीतिक सहभागिता का विकास। क्रांतिकारी नेता किसी संकट की स्थिति में सत्ता में आते हैं, लेकिन सत्ता में आते ही उन्हें अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। उन्हें विकास की दृढ़ और चिरस्थायी नीतियाँ तुरंत लागू करने की आवश्यकता होती है। उन्हें संभवतः राष्ट्रीय एकता की स्थापना करने की सर्वाधिक आवश्यकता होती है। क्रांतिकारी नेताओं में कुछ विशिष्ट गुणों का होना आवश्यक है। यदि उनका व्यक्तित्व अत्यधिक प्रभावशाली है तो वे अवश्य ही सफल होंगे। ऐसे नेताओं को मध्यम मार्ग का अनुसरण करना चाहिए। उन्हें परंपरा और नवीनता दोनों के प्रति सद्भावना बरतनी चाहिए। राजनीतिक दल। राजनीतिक दल विकास की प्रक्रिया को गति प्रदान करते हैं। राजनीतिक दलों के माध्यम से राजनीतिक नेतृत्व का विकास किया जाता है। राजनीतिक दलों का महत्व प्रजातांत्रिक व्यवस्था, साम्यवादी व्यवस्था दोनों में ही स्वयं सिद्ध है। लोकतांत्रिक पद्धति में राजनीतिक दल मतदान का विस्तार करके राजनीतिक सहभागिता के अवसर को प्रदान करते हैं, जबकि साम्यवादी व्यवस्था में भी साम्यवादी दल का प्रयोग जनता में साम्यवादी विचारों की प्रतिष्ठा और उन्हें साम्यवादी विचारों के अनुरूप संगठित करने के लिए ही किया जाता है।
आधुनिक नौकरशाही द्वारा भी राजनीतिक विकास में परिवर्तन की भूमिका अदा की जाती है। नौकरशाही शासन को स्थिरता प्रदान करती है, परंपरागत समाज को आधुनिक परिवेश में लाने का प्रयत्न करती है और सुदृढ़ व कुशल नीतियों के माध्यम से राजनीतिक विकास का पथ प्रदर्शन करती है। राष्ट्रीयता की भावना का विकास और राष्ट्रीय राज्य के निर्माण से भी राजनीतिक विकास होता है। राज, राजनीतिक सहभागिता के विस्तार से भी राजनीतिक विकास को बल मिलता है। विकासशील देशों में जन सहभागिता का बहुत अधिक बल दिया जाता है। सहभागिता के आधार पर देश में नागरिकता की स्थिति का पता लगाया जाता है। अब हम देखते हैं राजनीतिक विकास की समस्याएँ क्या हैं। जैसे राष्ट्र निर्माण की समस्या हो जाती है, राजनीतिक व्यवस्था की क्षमता में वृद्धि की समस्या होती है, समानता लाने की समस्या, सहभागिता संभव बनाने की समस्या, वैधता प्राप्त करने की समस्या आदि। ज्यों-ज्यों राजनीतिक विकास का स्तर बढ़ता जाता है त्यों-त्यों इन समस्याओं का समाधान होने में सहायता मिलने, मिलती जाती है। किंतु विकासशील राज्यों में राजनीतिक विकास की समस्याएँ इनसे कुछ भिन्न होती हैं। विकासशील राज्यों में राजनीतिक विकास की कुछ प्रमुख समस्याएँ हैं। राजनीतिक विकास के मॉडल के चयन की समस्या, राजनीतिक स्थायित्व की समस्या, राजनीतिक विकास के अभिकरण है राज, राजनीतिक दल, हित और दबाव समूहों के समुचित रूप से संगठित और विकसित होने की समस्या, हिंसात्मक राजनीतिक की समस्या आदि।